हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel LKB Study channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए आए POLYTECHNIC GTI maths के Chapter-4th बहुपद एवं गुणनखंड का part-4th। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, यदि x plus y equal to twelve तथा x y equal to thirty two हो तब one upon x plus one upon y का मान है ये। और हमें ये चार ऑप्शन दिए गए, हमें राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें दिया गया, हमें क्या क्या दिया है, एक तो x plus y equal to twelve दिया गया और x y equal to thirty two दिया गया। अगर मैं यहाँ से y की वैल्यू निकालूँ तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आ जाएगी, थर्टी टू अपॉन एक्स, और इस y की वैल्यू को मैं यहाँ पर लगा दूंगा तो ये x plus thirty two upon x equal to की कितना हो जाएगा हमारा ट्वेल्व। अब इसके अपॉन में वन लेट कर हमें यहाँ क्या ले लेंगे, x LCM ले लेंगे। वन से x हमारा कितने बार में जाएगा, x बार में, x की x में गुणा होगी तो x स्क्वायर, x से x वन बार में जाएगा, वन से थर्टी टू की होगी थर्टी टू, इक्वल टू क्या है ट्वेल्व है। अब इसके अपॉन में वन लेट की क्या करेंगे, इनकी हम क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, इसकी किससे होगी वन से और ट्वेल्व की एक्स से, तो ये हो जाएगा x square plus thirty two equal to twelve x. अब ये एक्स स्क्वायर ये इधर आ गया हमारे किसका हो जाएगा माइनस का, plus thirty two equal to zero. अब इस एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई में क्या वन थर्टी टू की वन से मल्टीप्लाई होगी तो हमारे क्या आ जाएगा थर्टी टू। अब थर्टी टू को हम कैंसिल करेंगे, फोर एट ज़ा थर्टी टू, तो एक्स स्क्वायर ये माइनस ट्वेल्व एक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, minus eight x minus four x plus thirty two equal to zero. अब यहाँ इन दोनों में क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है तो यहाँ एक्स बचा, यहाँ माइनस एट, इन दोनों में माइनस फोर कॉमन है तो x minus eight equal to zero. अब एक्स माइनस एट फिर से कॉमन है तो हमने ले लिया एक्स माइनस एट कॉमन, यहाँ हमारा क्या बचा एक्स और यहाँ हमारा minus four equal to zero. अब एक, जब हम x minus eight equal to zero लेंगे तो एक्स इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा एट आ जाएगा। और जब हम x minus four equal to zero लेंगे तब हमारा एक्स इक्वल टू फोर आ जाएगा। और हम इसमें एक्स की वैल्यू एक बार एट यहाँ पर जब लगाएंगे थर्टी टू अपॉन एट तो एट फोर ज़ा थर्टी टू, तो वाई इक्वल टू कितना आ जाएगा फोर आ जाएगा। और जब हम इसमें एक्स की कितना लगाएंगे फोर लगाएंगे तो y equal to thirty two upon four, तो फोर एट ज़ा थर्टी टू, तो वाई इक्वल टू कितना आ गया एट आ गया। हमें वैल्यू किसकी फाइंड करनी है, वैल्यू फाइंड करनी है हमें one upon x plus one upon y, one upon x plus one upon y. हमारी एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू अगर हम यहाँ पर क्या लगाएं, एक्स की वैल्यू एट लगाएंगे और वाई की वैल्यू, एक्स की वैल्यू एट लगा दी और वाई की वैल्यू फोर, एक्स की एट और वाई की फोर। अब इसमें हम क्या लेंगे एलसीएम, इसमें हमारा कितना एलसीएम आएगा इन दोनों का हमारा एलसीएम आएगा एट, एट वन ज़ा एट, ए फोर टू ज़ा, तो ये हमारा क्या आ गया थ्री अपॉन एट। ये इसका क्या हो गया आंसर। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। Question number two, question number two क्या है, under root x upon one minus x plus under root one minus x upon x equal to two सही वन अपॉन सिक्स को हल करने पर एक्स का मान होगा। हमें इसे क्या करना, हल करना और इसे हल करके एक्स की वैल्यू निकालनी है। और जो हमें जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से हमें राइट ऑप्शन पर टिक करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ। जैसे हमारा ए अपॉन बी है, क्या ए अपॉन बी, अगर मैं इसे वन के अपॉन में ले जाऊंगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बी अपॉन ए। इसे फिर ऊपर लेके जाएंगे तो हमारा फिर ये ए अपॉन बी हो जाएगा। ऐसे ही हमने क्या करा यहाँ x under root x upon one minus x ऐसे ही, और इस पूरे को मैं किसके अपॉन में ले जाऊंगा, वन के अपॉन में। तो वन के अपॉन में जाते ही हमारे क्या हो जाएगा, one upon x upon under root one minus x equal to, इसे हम क्या कर लेंगे, ठीक कर लेंगे। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व और वन हमारा कितना हो जाएगा, थर्टीन अपॉन सिक्स हो जाएगा। अब मैं इसमें हम कुछ मान लेंगे, माना under root x minus one upon x equal to a. हमने इस पूरे की जगह क्या मान लिया, ए मान लिया। तो ये हमारे इक्वेशन क्या हो जाएगी, a plus one upon a equal to thirteen upon six. अब इसके अपॉन में वन लेट करके हम क्या ले लेंगे, एलसीएम। ए एलसीएम, ये वन से ए, ए बार में ए की ए से मल्टीप्लाई ए स्क्वायर, ए से ए वन बार में equal to thirteen upon six. अब इनके आपस में क्या हो जाएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई, सिक्स की इसमें होगी तो ये six a square plus six equal to thirteen की ए में होगी तो ये थर्टीन ए। ये सिक्स ए स्क्वायर इधर आके माइनस का थर्टीन ए प्लस का सिक्स इक्वल टू जीरो। अब इस सिक्स की मल्टीप्लाई किस में होगी, इस सिक्स में होगी, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स। अब इसे हम कैंसिल करेंगे, टू एट टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स, फिर टू नाइन ज़ा एटीन, ये सिक्स ए स्क्वायर। इसमें माइनस थर्टीन ए को मैं क्या लिख दूंगा, minus four a minus nine a plus six equal to zero. अब इन दोनों में हमारे क्या कॉमन है, इन दोनों में हमारा three a common, three to ज़ा एक ए से ए गया। अब थ्री ए हमने क्या ले लिया, इन दोनों में कॉमन ले लिया। इन दोनों में थ्री ए नहीं कॉमन, इसमें हमारा क्या टू ए कॉमन। टू से सिक्स हमारे कितने बार में जाएगा, थ्री बार में, एक ए से ए गया, ए ये हमारे क्या बचा इधर माइनस टू। इन दोनों में हमारा क्या कॉमन है, इन दोनों में हमारा माइनस थ्री, तो हमारा क्या बचेगा इधर three a minus two equal to zero. इन दोनों में फिर से ही हमारा कॉमन है तो हमारा क्या आ जाएगा थ्री ए माइनस टू, इधर हमारा क्या बचेगा two a minus three equal to zero. एक बार इसके इक्वल टू जीरो लेंगे, three a minus two equal to zero, तो three a equal to two, a equal to two upon three.
एक बार two a minus three equal to zero लेंगे तो two a equal to three, a equal to three upon two. A equal to कितना आ गया हमारा? Three upon two. ए की हमारी कितनी वैल्यू आ गई? दो आ गई। एक क्या? A equal to two upon three और एक ए की वैल्यू थ्री अपॉन टू। हमने under root x minus one upon x equal to क्या माना था? ए माना था। तो ये under root x minus one upon x ऐसे ही इस ए की जगह हम क्या रख देंगे? टू अपॉन थ्री। अब हम यहाँ क्या लिखेंगे? दोनों ओर वर्ग करने पर, दोनों ओर वर्ग करने पर, दोनों ओर वर्ग करने पर तो under root x upon one minus इसका भी वर्ग कर दिया और यहाँ हमने टू अपॉन थ्री का भी वर्ग कर दिया। इस, इस, इस स्क्वायर से ये हमारा अंडर रूट कैंसिल, तो यहाँ क्या बचा हमारा x upon one minus x equal to two का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन। हम आपस में क्या कर लेंगे आप क्रॉस मल्टीप्लाई, नाइन की एक्स में होगी नाइन एक्स, यहाँ फोर की वन में होगी फोर और फोर की एक्स में होगी तो फोर एक्स। ये नाइन एक्स ऐसे ही, ये माइनस का फोर है इधर आके प्लस का four equal to four, nine x और फोर एक्स हमारे कितना हो जाएगा ये thirteen x equal to four, x equal to हमारे कितना आ गया, एक्स इक्वल टू आ गया हमारा फोर अपॉन थर्टीन। अब एक बार हम इसके इक्वल टू अब क्या रखेंगे, इसकी इक्वल टू रखेंगे थ्री अपॉन टू, तो under root x minus one upon x, a की वैल्यू अब यहाँ क्या रखेंगे थ्री अपॉन टू। और फिर से हम लिखेंगे क्या, दोनों ओर वर्ग करने पर, दोनों ओर वर्ग करने पर तो under root x upon one minus x इसका वर्ग कर दिया और थ्री अपॉन टू का भी हमने वर्ग कर दिया। अभी स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल, यहाँ x upon one minus x equal to three का स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर फोर। अब आपस में क्या क्या होगी क्रॉस मल्टीप्लाई, तो इसकी नाइन में होगी nine minus nine x equal to four x, अभी minus nine x minus four x equal to minus nine, minus nine x minus four x minus thirteen x equal to minus nine, minus से minus cancel, x equal to हमारा कितना आ गया, एक्स इक्वल टू आ गया हमारा nine upon thirteen, x equal to क्या आ गया हमारा नाइन अपॉन थर्टीन। तो ये इसके क्या हो गए, सॉल्यूशन हो गए दोनों। अब इसमें से हमारा इन दोनों में से जो भी हमारा ऑप्शन में होगा हम उसमें क्या कर देंगे, टिक कर देंगे। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थ्री, क्वेश्चन थ्री क्या, यदि x plus y equal to p तथा x y equal to q हो तब one upon x cube plus one upon y cube का मान होगा। हमें किसका मान निकालना है, one upon x cube plus one upon y cube. और ये जो हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से हमें राइट ऑप्शन पे टिक करना है। तो हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, one upon x cube plus one upon y cube की वैल्यू निकालनी है। और हमें दिया गया क्या है, x plus y equal to p दिया है और एक्स वाई इक्वल टू हमें क्यू दिया है।
तो हम इस वन को भी वन का क्यूब लिख सकते हैं, इस वन को भी वन का क्यूब। अब दोनों में क्यूब है तो हम इसे क्या लिख दिए, वन अपॉन एक्स का होल क्यूब, इसे वन अपॉन वाई का होल क्यूब। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं किसका, A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी ब्रैकेट में A square plus B square minus A B. तो इस फॉर्मूले को हम इसमें अप्लाई कर देंगे। तो ए प्लस बी ब्रैकेट में, ब्रैकेट में ए प्लस बी हो गया और ब्रैकेट में ए स्क्वायर यानी कि वन अपॉन एक्स का square one upon x square plus B square यानी कि वन अपॉन वाई का one upon y square minus A B यानी कि one upon x into one upon y. अब इन दोनों में हम क्या ले लेंगे, एक्स वाई एलसीएम, एक्स से एक्स गया यहाँ वाई आ जाएगा, वाई से वाई गया इधर एक्स आ जाएगा हमारा। इन दोनों में हमारा क्या एलसीएम है, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। अब एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर गया यहाँ वाई स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर गया यहाँ एक्स स्क्वायर आ गया। और इन दोनों में क्या होगा हमारा एलसीएम, एक्स वाई होगा। अब एक्स वाई से एक्स वाई हमारा कैंसिल, तो यहाँ हमारा क्या बचेगा, वन बचेगा। अब ये हमारा वाई प्लस एक्स ऐसी अपॉन एक्स वाई, ये y square plus x square भी ऐसे ही, इस पर भी स्क्वायर इस पर भी स्क्वायर, तो पूरे पर होल पर square minus one upon x one minus one upon x y. अब ये हमारा वाई प्लस एक्स को हम एक्स प्लस वाई लिख ले रहे हैं अपॉन एक्स वाई, इसे हम लिख लेंगे x square plus y square बटे में एक्स वाई का whole square minus one upon x y. अब ये हमारा x plus y upon x y हमारा ऐसे ही, अब हम इस पूरे में ले लेंगे एलसीएम। एलसीएम क्या आ जाएगा हमारा, एक्स माइनस वाई का whole square, x minus y के होल स्क्वायर से एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर कैंसिल, हमारे यहाँ क्या बचेगा, x square plus y square minus एक एक्स वाई से एक्स, एक एक्स वाई कट गया, एक एक्स वाई की वन से मल्टीप्लाई होगी तो हमारा एक्स वाई आ जाएगा हमारा। अब ये हमारा एक्स प्लस वाई ऐसे ही इस एक्स वाई की मल्टीप्लाई इस एक्स वाई के होल स्क्वायर से होगी तो क्या हो जाएगा, एक्स वाई का होल क्यूब। और ये हमारा क्या है, x square plus y square minus x y है। हमने क्या करा इसमें, टू एक्स वाई हमने इसमें ऐड कर दिए और टू एक्स वाई हमने माइनस कर दिए। अब ये अब ये हमारा x plus y upon x y का होल क्यूब और ये पहला टर्म, ये टर्म और ये टर्म, इस इससे हमारा क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर बन जाएगा minus x y minus two x y, ये हमारा कितना बन जाएगा, माइनस थ्री एक्स वाई। अब x plus y, x plus y की वैल्यू हमें क्वेश्चन में कितनी दी है, पी दी है। एक्स वाई, एक्स वाई की वैल्यू कितनी दी है, क्यू दी है, तो ये पी अपॉन क्यू। अब x plus y, x plus y की वैल्यू क्या दी है, पी, तो ये पी स्क्वायर माइनस थ्री ऐसे ही इस एक्स वाई की वैल्यू क्या दी है हमारे, क्यू दी है, तो ये इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। इसका क्या हो गया, आंसर।
चाहे तो हम इस p के अंदर मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। अगर p के अंदर मल्टीप्लाई करें तो ये हमारा क्या हो जाएगा? P cube minus three p cube upon क्या हमारा? क्यू क्यूब क्यू क्यूब ये इसका हमारा क्या हो गया? आंसर। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है, वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। Question number fourth question number fourth क्या है? यदि two x square plus five x y plus three y square plus x plus k y minus ten equal to bracket में two x plus three y plus m into bracket में x plus y minus two हो तो के तथा एम के मान होंगे। हमें ये इक्वेशन दी है और हमें इसमें से के और एम के मान निकालने हैं और ये जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें से राइट ऑप्शन पर टिक करना है। तो ये हमारा, चलिए स्टार्ट करते हैं इसे करना है। Two x square plus five x y plus three y square plus x plus k y minus ten equal to S E. अब हम इनकी क्या करेंगे? आपस में मल्टीप्लाई। टू एक्स की जब एक्स में होगी तो हमारा कितना आएगा? Two x square. Two x की जब वाई में होगी तो हमारा कितना आ जाएगा? Two x वाई। अब टू एक्स की जब माइनस टू में होगा तो माइनस फोर एक्स। अब इस थ्री वाई किसमें होगी? एक्स में, तो ये हमारा कितना आ जाएगा? Three x Y. अब इस थ्री वाई की जब हमारी वाई में होगी तो हमारा क्या आ जाएगा? Three Y square. अब इस थ्री वाई की जब माइनस टू में होगी तो सिक्स वाई। अब एम की एक्स में होगी तो हमारा एम एक्स, एम की वाई में होगी तो हमारा एम वाई, इस एम की हमारी माइनस टू में होगी तो माइनस टू एम। अब ये हमारा क्या होगा? ये हमारा ऐसे ही रहेगा, two x square plus five x y plus three y square plus x plus k y minus ten equal to zero. इधर हमारा टू एक्स स्क्वायर ऐसे ही प्लस टू एक्स वाई ऐसे ही हमारा इस माइनस फोर एक्स में और इस एम एक्स में, माइनस फोर एक्स में और इस एम एक्स में हम क्या ले लेंगे? कॉमन एक्स कॉमन ले लेंगे। जब एक्स कॉमन ले लेंगे तो हमारा क्या बचेगा? एम माइनस फोर एक्स। अब ऐसे इस थ्री एक्स वाई इस माइनस सिक्स वाई में और इस एम वाई में हम फिर से कॉमन ले लेंगे। जब हम इन दोनों में हम वाई कॉमन लेंगे तो हमारे क्या हो जाएगा? एम माइनस सिक्स और वाई। फिर हमारे क्या क्या बचा? थ्री वाई स्क्वायर बचा और माइनस टू एम बचा। अब अब हम क्या करेंगे? ये हमारी लेफ्ट हैंड साइड है, ये हमारी राइट हैंड साइड है। अब हम लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में हमें किस किस की वैल्यू निकालनी है? हमें निकालनी है के की वैल्यू और एम की वैल्यू। अब हम लिखेंगे एल एच एस तथा आर एच एस में अचर पदों तथा y के गुणांकों की तुलना करने पर, y के गुणांकों की तुलना करने पर तुलना करने पर पहले हम कर रहे हैं अचर पद, यहाँ हमारा L H left hand side में हमारा अचर पद क्या है, माइनस टेन है, और यहाँ राइट हैंड साइड में हमारा अचर पद माइनस टू एम है। ये माइनस से माइनस कैंसिल, टू से टेन फाइव बार में कैंसिल, तो एम इक्वल टू कितना आ गया, फाइव आ गया हमारे। और जब हम y के गुणांक की तुलना होगी तो यहाँ हमारा y का क्या है, के है, यहाँ y के मल्टीप्लाई में क्या है, यहाँ हमारा के है, और यहाँ हमारा y के मल्टीप्लाई में क्या है, यहाँ है हम, हमारा m माइनस सिक्स। अब हम यहाँ से क्या निकाल लेंगे, k की वैल्यू, k इक्वल टू ऐसी m की वैल्यू अभी हमने निकाली फाइव माइनस सिक्स, तो k इक्वल टू कितना आ गया, माइनस वन। M की वैल्यू फाइव आ गई, k की वैल्यू माइनस वन आ गई। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर सी होगा वो राइट आंसर होगा। Question number five, question number five क्या, यदि x की power four minus p x square plus q का गुणनखंड x square minus three x plus two हो तो p तथा q के मान होंगे। हमें क्या दिया है, इस व्यंजक का गुणनखंड दिया है ये, और हमसे पूछा तो p तथा q के मान बताओ। और ये जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो सबसे पहले हमें इस व्यंजक का जो गुणनखंड दिया है हमें उसके इक्वल टू क्या, क्या मानना है, जीरो मानना है। अब हम इसके क्या करेंगे, फैक्टर, फैक्टर कैसे, इस टू की मल्टीप्लाई इस वन से, तो कितना आ जाएगा हमारा, टू आ जाएगा, टू वन ज़ा टू, यानी कि एक्स स्क्वायर। इस माइनस थ्री एक्स की जगह हम, हम क्या लिख सकते हैं, minus two x minus one x plus two equal to zero. क्यों लिखा माइनस थ्री एक्स की जगह minus two x minus one x, क्योंकि minus two x minus one x हमारा कितना हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स। अब इन प्रथम दो पदों में हम क्या लेंगे कॉमन, एक्स, तो यहाँ क्या बचेगा एक्स, यहाँ माइनस टू, इधर हम क्या ले लेंगे माइनस वन कॉमन, यहाँ क्या बचेगा x minus two equal to zero. अब दोनों में एक्स माइनस टू हमारा फिर से कॉमन है, तो हम एक्स माइनस टू फिर से कॉमन ले लेंगे। एक्स माइनस टू जब यहाँ लेंगे कॉमन, यहाँ हमारा क्या बचेगा एक्स, यहाँ हमारा क्या बचेगा minus one equal to zero. एक बार इस इक्वल टू जीरो लेंगे, x minus two equal to zero, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारा टू। एक बार x minus one equal to zero लेंगे तो हमारा एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब हमें क्या करना है, ये जो व्यंजक है इसके इक्वल टू हमें क्या लेट करना है, ज़ीरो लेट करना है। अब हमें इसमें x की वैल्यू कितनी रखेंगे, x की वैल्यू एक बार टू रखेंगे, इसमें एक बार वन रखेंगे। सबसे पहले हम टू रखते हैं तो टू की power four minus p two का square plus q equal to zero. Two की पावर फोर हमारे कितना हुआ सिक्सटीन, टू का square four plus q equal to zero, ये minus four p plus q equal to कितना हो गया हमारा माइनस सिक्सटीन।
अब हम इस पूरे एल एच एस में और आर एच एस में माइनस से क्या कर दे रहे हैं? मल्टीप्लाई। तो ये हमारा four P minus Q equal to sixteen, ये हमारे क्या होगा? इक्वेशन वन। अब इसमें हम जो हमारा व्यंजक दिया है, हम इसमें हम x की जगह कितना रखेंगे? वन रखेंगे x की जगह। तो ये हमारी वन की power four minus P, one का square plus Q equal to zero, one की power four one, P plus Q equal to zero. तो ये हमारा कितना हो जाएगा? Minus P plus Q equal to minus one. अब हम इसमें फिर से माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये P minus Q equal to one आ गया। अब ये हमारी क्या बन गई? दो समीकरण बन गई। अब हमें हमें इन समीकरण एक व समीकरण दो को क्या करना पड़ेगा? हल करना पड़ेगा। तो समीकरण वन क्या है हमारी? Four P minus Q equal to sixteen. समीकरण टू क्या है? P minus Q equal to one. अब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? जोड़ने, यहाँ पर क्या लिखेंगे? घटाने पर। जब हम यहाँ घटाने पर लिखेंगे तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा? माइनस, यहाँ हमारा प्लस और यहाँ हमारा माइनस। ये Q Q cancel, four P में से जब हमारा पी जाएगा कितना बचेगा? थ्री पी। सिक्सटीन में से वन जाएगा हमारा फिफ्टीन, थ्री से ये फिफ्टीन, फाइव बार में कैंसिल। पी इक्वल टू कितना आ गया हमारा? फिफ्टीन। पी इक्वल टू कितना आ गया? फाइव। अब इस पी की वैल्यू को हम किसमें रखेंगे? इक्वेशन वन में। तो ये फोर इंटू पी की जगह कितना आएगा? Five minus Q equal to sixteen, four five ज़ा twenty minus Q equal to sixteen. ये minus Q equal to sixteen minus twenty, minus Q equal to minus four, तो क्यू इक्वल टू हमारे कितना आ गया? फोर। तो हमारी पी की वैल्यू कितनी आ गई? फाइव और क्यू की वैल्यू फोर। तो इस क्वेश्चन का हमारा जो ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यदि two x cube plus four x square plus two a x plus b पूरी तरह एक्स स्क्वायर माइनस वन से विभाजित हो जाए तो ए तथा बी के मान होंगे। हमें क्या क्या निकालना? ए की वैल्यू और बी की वैल्यू निकालनी। और ये जो हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शन में से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो ये जो व्यंजक है इसे हमें किससे भाग देना है? एक्स स्क्वायर माइनस वन। ये जो व्यंजक है ये एक्स स्क्वायर माइनस वन से पूरा पूरा कट जाता है। तो हमें क्या करना है, इसमें हमें जिससे भाग दे रहे हैं, किससे दे रहे हैं? एक्स स्क्वायर माइनस वन। हम सबसे पहले इसके इक्वल टू क्या मान लेंगे? ज़ीरो। अब एक्स पे स्क्वायर है, हम वन पर भी स्क्वायर मान लेंगे। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं, a square minus b square. क्या होता है हमारा? A minus b a plus b. तो x square minus one square में जब ये फॉर्मूला अप्लाई होगा तो हमारे क्या हो जाएगा? X minus one x plus one equal to zero. एक बार हम x minus one equal to zero लेंगे तब हमारी एक्स इक्वल टू वैल्यू कितनी आ जाएगी? वन। अब एक बार जब हम x plus one equal to zero लेंगे तो हमारी x minus one equal to zero. अब जो हमारा व्यंजक दिया गया है क्या? Two x cube plus four x square plus two a x plus b equal to हम क्या लेट करेंगे? ज़ीरो। और एक बार एक्स की वैल्यू वन रखेंगे इसमें, एक बार एक्स की वैल्यू माइनस वन, तो टू इंटू वन की power three plus four into one की power two plus two a into one plus b equal to zero. अब ये टू प्लस फोर plus two a plus b equal to zero. Two और फोर कितना हो जाएगा? सिक्स, तो ये two a plus b equal to minus six. ये हमारी क्या बन गई? इक्वेशन वन। अब हम इस व्यंजक में हम एक्स की जगह कितना रखेंगे? माइनस वन, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? टू इंटू माइनस वन की power three plus four into minus one की power two plus two a into minus one plus b equal to zero, minus one की power three minus one plus four into one plus minus minus two a plus b equal to zero. ये माइनस टू प्लस फोर और ये minus two a plus b equal to zero, ये हमारा कितना हो जाएगा? Two minus two a plus b equal to zero. अब ये minus two a plus b equal to minus two. अब हम क्या करेंगे? समीकरण एक और दो को हल करेंगे और ए और बी की वैल्यू हमें मिल जाएंगे। तो समीकरण एक क्या हमारी? Two a plus b equal to minus six और समीकरण दो क्या है? Minus two a plus b equal to minus two. अब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? जोड़ने पर। जब हम जोड़ने पर लिखेंगे तो ये हमारे कैंसिल, बी और b two b, minus six और minus two minus eight, two से ये एट फोर बार में कैंसिल, बी इक्वल टू हमारा कितना आ गया? माइनस फोर आ गया। अब हम इस बी की वैल्यू को कहाँ लगाएंगे? इक्वेशन वन में। तो टू ए ऐसे ही, इस बी की जगह क्या आ जाएगा? Minus four equal to minus six. अब ये two a equal to minus six ऐसे ही, ये माइनस फोर इधर आके हमारा प्लस फोर होगा। तो ये two a equal to minus two, two से ये two cancel, a equal to कितना आ गया? Minus one. ए की वैल्यू कितनी आ गई? माइनस वन और बी की वैल्यू हमारी कितनी आ गई? माइनस फोर। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। क्वेश्चन सेवन, क्वेश्चन सेवन क्या है? एक्स की power four minus twelve x cube plus a x square plus b x plus seventy two को x square minus five x plus six से पूर्णतः भाज्य बनाने के लिए ए तथा बी के मान होंगे। हमें क्या निकालने हैं? ए तथा बी के मान निकालने हैं। तो हमें भाज्य किससे करना है, भाग किससे करना है इस व्यंजक को? X square minus five x plus six से। तो हम सबसे पहले जिससे भाग करना है उसके इक्वल टू हम क्या लेट करेंगे? जीरो लेट करेंगे। अब इसके क्या करेंगे हम? फैक्टर सिक्स की वन से मल्टीप्लाई होगी, हमारा कितना आ जाएगा? सिक्स आ जाएगा। सिक्स को हम कैंसिल करेंगे, टू थ्री जा सिक्स। तो x square is minus five x की जगह हम क्या लिखेंगे? Minus two x minus three x plus six equal to zero. इन दोनों में हमारे क्या कॉमन? एक्स कॉमन, तो हमारे क्या बचा? एक्स माइनस टू। इन दोनों में हमारा माइनस थ्री कॉमन, तो x minus two equal to zero. अब हमने एक्स माइनस टू फिर से कॉमन ले लिया, यहाँ हमारे क्या बचा? X minus three equal to zero. अब x minus two equal to जब जीरो होगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू। और जब x minus three equal to zero होगा तब एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? थ्री। अब जो हमारा व्यंजक दिया है, व्यंजक क्या दिया है हमारा? एक्स की power four minus twelve x cube plus a x square plus b x plus seventy two equal to हम क्या मानेंगे? जीरो। अब एक बार एक्स की वैल्यू कितनी रखेंगे? टू, और एक बार एक्स की वैल्यू हम रखेंगे थ्री। तो हम पहले रखेंगे टू, तो ये टू की power four minus twelve, two की power three plus a two की power two plus b into two plus seventy two equal to zero. अब टू की पावर फोर हमारा कितना हो जाएगा? सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व, टू का क्यूब हमारा एट प्लस टू का square four plus two b plus seventy two equal to zero. ये सिक्सटीन ट्वेल्व एट से हमारा ninety six plus four a plus two b plus seventy two equal to ये हमारा कितना हो जाएगा? ज़ीरो। माइनस सिक्सटीन और माइनस सेवेंटी टू हमारा कितना हो जाएगा? माइनस सिक्सटीन और सेवेंटी टू ये हमारा हो जाएगा eighty eight. Eighty eight eighty eight में से जब हमारा नाइन्टी सिक्स होगा माइनस तो हमारा कितना हो जाएगा? माइनस एट। तो four a plus two b minus eight equal to zero तो four a plus two b equal to क्या हो गया हमारा एट। ये हमारी क्या हो इक्वेशन वन। अब इस व्यंजक में हम एक बार क्या रखेंगे? एक्स इक्वल टू थ्री, तो यहाँ हम थ्री रखते हैं तो ये थ्री की power four minus twelve, three की पावर थ्री प्लस थ्री की power two plus b into three plus seventy two equal to zero हो गया हमारा। अब थ्री की पावर फोर, अब थ्री की पावर फोर हमारा कितना हो जाएगा? Eighty one minus twelve into three की पावर थ्री यानी कि थ्री का cube twenty seven a into three का square nine plus three b plus seventy two equal to zero. अब एट्टी वन माइनस, अब इस ट्वेंटी सेवन की मल्टीप्लाई किससे होगी? ट्वेल्व में होगी, तो हमारे कितना आ जाएगा? थ्री टू फोर, नाइन की ए में होगी जब मल्टीप्लाई तो nine a plus three b plus seventy two equal to zero. अभी एट्टी वन और सेवेंटी टू क्या होंगे हमारे? ऐड होंगे, एट्टी वन और सेवेंटी टू, तो ये हमारे क्या हो जाएंगे? One fifty three, one fifty three और माइनस का थ्री टू फोर, ये हमारा कितना हो, होगा? ये हमारा हो जाएगा माइनस का one seven one equal to क्या बचा? ज़ीरो। अब ये nine a plus three b equal to हमारा कितना आया? वन सेवन वन। ये हमारे क्या आ गया? इक्वेशन टू। अब इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को सॉल्व करके हम क्या निकाल लेंगे? ए और बी की वैल्यू। इक्वेशन वन क्या है हमारी? Four a plus two b equal to eight. Equation two क्या है? Nine a plus three b equal to one seven one. इस इक्वेशन टू। अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हमें पहले किसी एक चर को कैंसिल करना पड़ेगा, या ए को कैंसिल करना पड़ेगा या बी को कैंसिल करना पड़ेगा। तो हम समीकरण एक में किससे मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं? समीकरण एक में थ्री से और समीकरण टू में टू से मल्टीप्लाई। तो जब थ्री से होगी तो हमारा क्या आ जाएगा? Twelve a plus six b equal to twenty four. इसमें टू नाइन ज़ा एटीन ए, टू थ्री ज़ा सिक्स बी और ये टू वन ज़ा टू थ्री फोर टू, ये हमारा कितना हो जाएगा? थ्री फोर टू। ये इक्वेशन हमारी कितनी आ गई? टू आ गई, इक्वेशन टू।
अब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? घटाने पर। घटाने पर तो यहाँ माइनस, यहाँ भी माइनस और यहाँ भी माइनस, ये हमारे cancel minus eighteen a plus twelve a तो यहाँ हमारा क्या बचेगा? Minus six a. Minus three four two plus twenty four तो हमारा माइनस का कितना बचेगा? थ्री फोर टू में से हमें कितना माइनस करना है? ट्वेंटी फोर तो ये हमारा कितना आ जाएगा? माइनस थ्री वन एट। अब ये माइनस से माइनस हमारा कैंसिल, सिक्स से कैंसिल, सिक्स फाइव से थर्टी वन बचा, तो ए इक्वल टू हमारा कितना आ गया? Fifty three. A equal to हमारा क्या आ गया? Fifty three. अब ए की वैल्यू को हम इक्वेशन वन में रखेंगे तो फोर इंटू ए की जगह हमारा fifty three plus two b equal to eight. और फिफ्टी थ्री की क्या होगी हमारी फोर से मल्टीप्लाई, तो फोर थ्री two one two plus two b equal to हमारा क्या हो गया? एट। तो टू बी इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा? Eight minus two one two. अब टू बी, अभी इसमें से हमें कितना माइनस करना है? टू वन टू में से एट माइनस करना है, तो ये हमारा कितना आ जाएगा? माइनस टू ज़ीरो फोर। कितना आ जाएगा? Minus two zero four. अब ये हमारा टू से कैंसिल, टू वन ज़ीरो टू ज़ीरो ऐसे ही, तो बी इक्वल टू क्या आ गया हमारा? Minus one zero two. तो ए की वैल्यू कितनी आ गई? फिफ्टी थ्री, बी की वैल्यू क्या आ गई? Minus one zero two. तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। Question number eight, question number eight क्या है? यदि four a square minus four a b minus c square minus two b c का एक गुणनखंड p a minus two b minus c है तो पी का मान होगा। और ये हमें चार ऑप्शन दिए गए, हमें राइट ऑप्शन पे टिक करना है। अगर इस व्यंजक का ये हमारा गुणनखंड है तो ये इस व्यंजक को क्या करेगा? संतुष्ट करेगा। यानी कि हम क्या करेंगे, हम जो इस व्यंजक का क्या हमारा गुणनखंड है हम उसके इक्वल टू क्या मानेंगे? जीरो। तो p a minus two b minus c equal to हमने क्या मान लिया? जीरो। और हम पी ए इक्वल टू ये माइनस टू बी उधर जाके हमारे किसका हो जाएगा? प्लस का, और माइनस सी इधर आके प्लस का सी। और हम यहाँ से किसकी वैल्यू निकालेंगे? ए की वैल्यू। ए की वैल्यू हमारी क्या होगी? टू ए ऐसे ही, टू बी प्लस सी ऐसे ही, मल्टीप्लाई बाय पी हमारा इसमें आ जाएगा। और जो हमारा व्यंजक है, व्यंजक क्या है? Four a square minus four a b minus c square minus two b c. हम इसके इक्वल टू क्या लेट कर लेंगे? इसके इक्वल टू हम ज़ीरो लेट कर सकते हैं या नहीं भी कर सकते हैं। अब ए की वैल्यू हम इसमें क्या कर देंगे? पुट कर देंगे। तो फोर ए की वैल्यू क्या है हमारी? Two b plus c upon p square है तो स्क्वायर माइनस फोर बी ऐसे ही। ए की वैल्यू क्या है हमारी? Two b plus c upon p माइनस सी स्क्वायर ऐसे ही, माइनस टू बी सी भी ऐसे ही हमारा। अब हमें ये देखना है इसके आगे कि x की किस वैल्यू पर, हमें यहाँ पर क्या देखना है, p की किस वैल्यू पर इस, इसकी वैल्यू क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए। तो हम यहाँ सबसे पहले रख के देखेंगे p equal to to. हम क्या देख रहे हैं, हमें ऑप्शन के हिसाब से चलना है। हमें p की जगह एक बार माइनस टू रख के देखना है, एक बार वन देखना है, एक बार माइनस वन, एक बार टू। जिससे p की जिस वैल्यू से इस व्यंजक की वैल्यू क्या आ जाए हमारे, ज़ीरो आ जाती है अगर, तो वही इसका क्या होगा, आंसर होगा, वही p का मान होगा। पहले हम इसमें क्या रख के देखते हैं, p की वैल्यू टू, तो फोर ऐसे ही, टू बी प्लस सी ऐसे ही, इस p की जगह हमने क्या रखा टू, होल स्क्वायर ऐसे ही, ये four b, two b plus c ऐसे ही, इस p की जगह हमने क्या रखा टू, ये minus c square minus two b c. अब हमारा इसमें क्या होगा, फोर ऐसे ही, ये टू बी प्लस सी का होल स्क्वायर, नीचे हमारा टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, माइनस फोर बी ऐसे ही, टू बी प्लस सी पॉन में two, minus c square minus two b c. अब हमारा क्या होगा, ये फोर से फोर कैंसिल और टू से ही हमारा टू बार में कैंसिल, तो हमारा क्या बचा टू बी प्लस सी का whole square minus two bracket में two b plus c minus c square minus two b c हो गया हमारा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है हमारा, ए स्क्वायर, यानी कि टू बी का टू बी का स्क्वायर क्या होगा four b square plus b square होता है यानी कि c square plus two a b यानी कि फोर बी सी। अब इसके अंदर मल्टीप्लाई होगी तो four b minus two c minus c square minus two b c. अब ये फोर बी स्क्वायर है हमारा, ये हमारा कितना है फोर बी स्क्वायर। यहाँ पर हमारा क्या था बी भी था, जब बी के अंदर यहाँ पर हमारा क्या छूट गया है बी छूट गया। अब जब टू बी के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा बी स्क्वायर और यहाँ टू बी सी हो, हो जाएगा। अब ये plus b four b square minus four b square cancel, और ये प्लस माइनस हमारा माइनस और ये हमारा क्या था प्लस, और ये plus c square minus c square cancel, हमारा क्या बचा four b c minus two b c minus two b c हमारा कितना हो जाएगा minus four b c, four b c four b c cancel यानी कि ज़ीरो आ गया हमारा। ज़ीरो कब आया, जब हमने पी की वैल्यू टू रखी उस व्यंजक पर, तो पी यानी कि उस व्यंजक पर जब हमने पी की वैल्यू टू रखी तो उसकी वैल्यू क्या आ गई ज़ीरो आ गई, यानी कि जो पी का मान होगा वह क्या होगा दो होगा। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट हमारा complete. Question number nine, question number nine क्या है, बहुपदों एट ब्रैकेट में x cube minus two x square plus x comma twenty eight bracket में एक्स क्यूब माइनस वन के युग्म का उच्चतम उभयनिष्ठ घटक है। हमें इन दोनों में क्या देखना है, कॉमन देखना है, बड़े से बड़ा कॉमन उच्चतम उभयनिष्ठ घटक, यानी कि हमें इन दोनों बहुपदों में क्या देखना है, बड़े से बड़ा कॉमन। तो पहला बहुपद क्या है, एट ब्रैकेट में x cube minus two x square plus x, एट ऐसे ही इस पहले बहु, जो हमारा पहला बहुपद है, इस, इसके अंदर हमें क्या आ रहा है? कॉमन एक्स कॉमन आ रहा है तो हमारे क्या बचा? X square minus two x plus one बचा। अब ये हमारा एट इंटू एक्स ऐसे ही, अब हम इसके क्या करेंगे? फैक्टर करेंगे एक्स स्क्वायर। इस माइनस टू एक्स की हम क्या लिखेंगे? Minus x minus x plus one equal to zero, eight into x ऐसे ही। इन दोनों में हम एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस वन, इन दोनों में माइनस वन कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस वन। अभी एट इंटू एक्स ऐसे ही एक्स माइनस वन हमारा दोनों में कॉमन है तो ये एक्स माइनस वन हमारा कॉमन, फिर से यहाँ क्या बचेगा एक्स, यहाँ क्या बचेगा माइनस वन। और हमारा दूसरा बहुपद क्या है? ट्वेंटी एट ब्रैकेट में एक्स क्यूब माइनस वन। हम वन को क्या लिख सकते हैं? वन का क्यूब। अब ट्वेंटी एट ऐसे ही हमारा a cube minus b cube हमारा क्या होता है? ए माइनस बी, और ब्रैकेट में a square plus b square plus a b. इस ट्वेंटी एट को हम क्या लिख सकते हैं? हम ट्वेंटी एट को लिख सकते हैं four into seven into x minus one है हमारा into x square plus one plus x ऐसे ही। ऐसे हम यहाँ इस एट को हम क्या लिख सकते हैं? Four into two into x है ही, ऐसे x minus one into x minus one. अब हमें ये देखना है कि इन दोनों में बड़े से बड़ा कॉमन क्या है। यहाँ फोर कॉमन है, यहाँ भी फोर है हमारा, और यहाँ एक्स है, यहाँ कहीं एक्स नहीं है, यहाँ टू है, यहाँ कहीं नहीं है टू, यहाँ एक्स माइनस वन है, यहाँ भी एक्स माइनस वन है। तो इन दोनों इन दोनों बहुपदों में बड़े से बड़ा कॉमन क्या आ गया? फोर ब्रैकेट में x minus one, four bracket में एक्स माइनस वन। तो इस कुछ क्वेश्चन नंबर नाइन का जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है, हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। Question number ten, question number ten क्या? एन का वह मान ज्ञात कीजिए जिस पर व्यंजक nine x four minus twelve x cube plus nine x square n x square minus eight x plus four संपूर्ण वर्ग हो जाए। हमें एन की ऐसी वैल्यू निकालनी है जिससे ये व्यंजक हमारा क्या हो जाए, संपूर्ण वर्ग बन जाए। तो ये बहुत आसान है, इसे हम ऑप्शन से भी कर सकते हैं। ऑप्शन में क्या हमें ऑप्शन में ये देखना है कि इसमें से पूर्ण वर्ग संख्या कौन सी है। तो 18 हमारी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, 24 भी हमारी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है और 12 भी हमारी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो ये जो 16 हमारा है, ये क्या हमारी पूर्ण वर्ग संख्या है। 16 किसका वर्ग होता है हमारा? 4 का वर्ग होता है। 16 हमारा किसका वर्ग होता है? 4 का वर्ग होता है। तो इसका जो हमारा ऑप्शन नंबर ए होगा वो क्या होगा? राइट आंसर। क्योंकि अगर हम इस व्यंजक में एन की जगह क्या रखें, हम 16 रखें, जैसे nine x four minus twelve x cube plus sixteen x square minus eight x plus four. जब हमने x की वैल्यू क्या लिखी, सिक्स, एन की वैल्यू सिक्सटीन रखी, तो अब ये जो है ये हमारा एल्जेब्रा का फॉर्मूला बन जाएगा। इससे कौन सा वाला, a plus b plus c के होल स्क्वायर वाला, इससे हमारा फॉर्मूला बन जाएगा। तो इसमें एन की वैल्यू क्या आएगी, सिक्सटीन आएगी, क्योंकि ये एक अपने आप में पूर्ण वर्ग संख्या है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा राइट आंसर होगा, यानी कि सिक्सटीन।
Question number eleven, question number eleven क्या है, यदि two A plus X B plus C व्यंजक nine B square minus C square minus two A C plus six A B का एक गुणनखंड हो तो एक्स का मान होगा। और हमें जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, जो हमें जो इस व्यंजक का हमारा गुणनखंड है हमें उसके इक्वल टू क्या लेट कर लेना है, ज़ीरो लेट कर लेना है। अब हम यहाँ से किसकी वैल्यू निकाल ले रहे हैं, टू ए की वैल्यू। तो टू ए इक्वल टू हमारे कितना हो जाएगा, minus C minus X B, A equal to हमारे कितना हो जाएगा, minus B minus C minus X B upon two. और जो हमारा व्यंजक है, व्यंजक क्या हमारा nine B square minus C square minus two A C plus six A B. इसमें हम ए की जगह कितना रखेंगे, हम इसमें ए की जगह रखेंगे, ए की जगह हम रखेंगे minus C minus X B upon two plus six B. ऐसे ही हम ए की जगह फिर से क्या रखेंगे, minus C minus X B upon two. अब हमें ऑप्शन से चेक करना है, यहाँ क्या करना है, ऑप्शन से हमें चेक करना है कि x की वैल्यू हम इन चारों में से क्या रखें कि इस व्यंजक की वैल्यू क्या आ जाए, हमारी ज़ीरो आ जाए। तो हम जब इस व्यंजक में x की जगह क्या रखेंगे, माइनस थ्री रखेंगे। X की जगह क्या रखेंगे, माइनस थ्री। तो इस पूरे व्यंजक की हमारी क्या हो, क्या हो जाएगी वैल्यू, माइनस थ्री। तो जो x की इसमें जो वैल्यू होगी वो हमारी क्या होगी, माइनस थ्री होगी। तो चलिए हम इसमें एक बार रख के देख ले रहे हैं। ये nine B square minus C square minus, जब मैं माइनस कॉमन लूँगा तो बाहर क्या हो, बाहर क्या हो जाएगा, प्लस टू सी, ब्रैकेट में क्या हो जाएगा सी प्लस, अब x की जगह हमें क्या रखना है, माइनस थ्री रखना है, माइनस थ्री अगली लाइन में रखते हैं, एक्स बी अपॉन टू। यहाँ हमारा जब फिर से माइनस कॉमन लेंगे ये सिक्स बी हो, हो जाएगा ब्रैकेट में C plus X B upon two. अब हम एक्स की जगह कितना रखेंगे, माइनस थ्री। तो ये नाइन बी स्क्वायर ऐसे ही, माइनस सी स्क्वायर भी ऐसे ही, प्लस ये टू से टू हमारा कैंसिल, सी ऐसे ही, सी इस एक्स की जगह हम कितने रखेंगे, minus three B, minus six B ऐसे ही, ये टू से हमारे सिक्स कैंसिल, तो ये हमारा कितना हो जाएगा थ्री बी, ब्रैकेट में सी, एक्स की जगह हम क्या रखेंगे माइनस थ्री, तो ये हमारा कितना हो जाएगा माइनस थ्री बी। अब ये nine B square minus C square, अब इस सी के अंदर क्या हो जाएगी मल्टीप्लाई, ये C square minus three B C, ये minus three B C minus minus plus three दीजिए नाइन बी स्क्वायर, ये हमारा क्या हो गया नाइन बी स्क्वायर, ये नाइन, ये हमारा क्या होगा, ये हमारा था माइनस, अब ये हमारा नाइन, नाइन बी स्क्वायर से nine B square cancel, C square से C square cancel, three B से थ्री बी कैंसिल, तो इस व्यंजक की वैल्यू कितनी आ गई ज़ीरो। इस व्यंजक की वैल्यू ज़ीरो कब आई, जब हमने x equal to minus three रखा, तो यानी कि x की वैल्यू हमारी कितनी होगी माइनस थ्री होगी। तो इस क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा राइट आंसर होगा।